अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो आज मैं लेकर आई हूँ लच्छेदार आलू के पकौड़े। बहुत ही मज़े का, बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही झटपट में आसान तरीके से बनकर रेडी हो जाते हैं। साथ में लाल तीखी मीठी चटनी भी है। तो Recipe को लास्ट तक एंजॉय कीजिएगा, बहुत ही मज़ा आने वाला है। अगर Recipe मेरी पसंद आती है लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो यहाँ देखिए मैंने छोटे साइज़, छोटे या मीडियम कह सकते हैं, मैंने पाँच आलू लिया है। इसके छिलके को उतार के अच्छे से पहले वॉश कर लिया है। उसके बाद देखिए एक ग्रेटर लेना है, मोटे साइज़ जो इस तरीके का दिख रहा होगा तो इसी तरीके से हमें ग्रेट करना है, यानी कि इसको जो है इसी तरीके से आप कद्दूकस कर लीजिए मोटे तरफ से। उसके बाद देखिए इस तरीके का आपको दिखेगा लच्छेदार। उसके बाद जो है इस इसी बॉल में मैंने पानी डाल दिया है। तो पानी मैंने एक कप डाला है और अच्छे से इसको वॉश कर लेंगे ताकि जो जो आलू है वो काले पीले नहीं पड़े। उसके बाद देखिए पानी को अच्छे से छान कर उसके बाद जो है इसी आलू में डालना है वन टीस्पून नमक। नमक को डालने के बाद जो अच्छे से मिक्स कर देंगे और देखेंगे इसमें अभी कुछ नहीं डालना है। नमक डालने के बाद जो इसको कवर करके 10 मिनट के लिए रेस्ट देना है। इसको साइड कर देते हैं जब तक। उसके बाद एक पैन रख देना है गैस के ऊपर और एक चम्मच मैंने ऑयल डाल दिया है। उसके बाद एक लहसुन की पोट को मैंने अच्छे से लहसुन की कलियां निकाल के यानी कि छिलका उतार के इसको चॉप कर लिया है, इसमें डाल देंगे।
बस इसको।
10 से 15 सेकंड के लिए रोस्ट करेंगे। उसके बाद देखिए वन टेबल स्पून मैंने यहाँ पे टोमेटो केचप डाल दिया है और इसी के साथ में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे मैंने वन टीस्पून जो है चिल्ली सॉस डाला है, रेड चिल्ली सॉस, और वन टीस्पून जो है विनेगर और वन टीस्पून जो है मैंने डार्क सॉस डाला है। तीनों इसी तरीके से डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारे सॉस को 10 सेकंड के लिए रोस्ट करेंगे, धीमी आंच पे रखेंगे। और उसके बाद देखिए मैंने यहाँ पे एक कप पानी डाला है, तो मैं एक बॉल से मेज़र करके डाल रही हूँ, दो बॉल। और उसके बाद जो अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ पे देखिए इसी बॉल में मैंने वन से टू टेबल स्पून जो है आप जो है कॉर्नफ्लावर ले लीजिए, इसमें पानी डालकर इसका घोल रेडी कर लेना है इसी तरीके से, ताकि नम्स ना रहे। यहाँ पे हाफ टी स्पून चिल्ली फ्लेक्स डाल देना है और हाफ टी स्पून ऑरिगेनो सीजनिंग, और यहाँ पे मैंने वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और एक चुटकी मैंने यहाँ पे डाला है काली मिर्च का पाउडर। मैंने एक चम्मच जो है चीनी डाला है और स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है। अब जो है इसमें इसी घोल को फिर से डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि मीठी और तीखी चटनी है। तो यहाँ पे देखिए बस सॉस जो है अच्छे से रेडी हो जाएगा। तीन से चार मिनट अच्छे से हाई फ्लेम पे उबालेंगे और थिक भी हो जाएगी। बस इतनी कंसिस्टेंसी सही है, आप इसको स्टोर करके रख भी सकते हैं। देखिए एक वापस से इसको हटाकर एक पैन रख दिया है, तेल डाल के साइड में रख देंगे जब तक हमारा तेल गर्म हो रहा है। यहाँ पे देखिए जो लच्छे वाले आलू को मैंने नमक डाल के रखा था, देखिए कितने सारे पानी छोड़ दिया है ना, तो आपको दिख रहा होगा। इसको क्या करना है, अच्छे से पानी को छान देना है। ध्यान रखिए इसको वॉश नहीं करेंगे, बस सिर्फ एक्स्ट्रा पानी को इसको निकाल देना है। उसके बाद देखिए इसमें क्या करना है, वन टीस्पून मैंने चिली फ्लेक्स डाल दिया है, तीखा जो आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। उसके बाद मैंने वन फोर टीस्पून जो है यहाँ पे काली मिर्च का पाउडर भी डाल दिया है। कॉर्नफ्लावर मैंने थ्री टेबल स्पून यानी कि तीन चम्मच आप डाल दीजिए। अगर कम लगे तो आप एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे आलू में। तो इसमें जितना कॉर्नफ्लावर लगेगा और ये इतने ही मज़े का बनेगा लच्छे वाले पकौड़े। तो इस तरीके से जो है ना अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद जो है छोटे छोटे आप इसको बॉल बना सकते हैं। तो देखिए बहुत ही अच्छे से हाथों में चिपकेगा भी नहीं और आसानी से ये बन जाएगा। तो आपको दिख रहा होगा बहुत ही मज़े का लगता है। तो इस तरीके से ही आप बॉल बना के इकट्ठा रेडी कर लीजिए। तो यहाँ पे देखिए इसी तरीके से हाथों में थोड़ा सा पोर्शन लेना है और इसको थोड़ा सा हल्के हाथों से बस दबाएँगे, ये आपके जो बॉल बनकर रेडी हो जाएगा। कोई झंझट नहीं है इसमें, बहुत ही सिंपल है, कोई भी बना सकता है, कभी भी जब भी भूख लगे तो भी बना सक, स्नैक्स के रूप में आप खा सकते हैं या इफ्तार में बनाइए। तो देखिए सारे बॉल आपके बनकर रेडी हो चुके हैं। उसके बाद आप चलिए यहाँ पे तेल हमारा गर्म हो ही चुका है। अब एक एक करके सारे बॉल को कढ़ाई में छोड़ते चले जाएँगे। तो यहाँ पे देखिए पहले फ्लेम को हीट रखना है, यानी कि तेल गर्म होना चाहिए। उसके बाद आप फ्लेम को मीडियम कर सकते हैं। मीडियम हीट पे आप इसको जो है चार से पाँच मिनट लगेंगे आप इसको थोड़ा सा कलर चेंज होने में। तो देखिए बहुत ही मज़े का क्रिस्पी सा हमारे बॉल जो है बनकर रेडी हो चुका है। देखिए कितना ख़तरनाक वाली आवाज़ से आप पहचान सकते हैं कितना क्रिस्पी बना है, है ना। बस करना है क्या है, बस एंजॉय कीजिए, इतनी मज़े का बना है। और आप इस तरीके से आसान तरीके से बनाइए और एंजॉय कीजिए। तीखी जो चटनी आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं, एक महीने तक ख़राब नहीं होगा, फ्रीज़ में आप स्टोर करके रखिए। अगर Recipe पसंद आती है तो कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। Bye bye.